Hello everyone, welcome to my channel Heymumbai. तो फ्रेंड्स आप सब कैसे हो? आई होप आप सब सही हो। आज के वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ मेरे मेकअप प्रोडक्ट, जो मैं रोज़ जब शूट पे जाती हूँ तो कौन से प्रोडक्ट यूज़ करती हूँ, मेरा बेस से लेके जो एंड तक का जो भी मेकअप प्रोडक्ट्स रहेगा तो ये सारा मैं शेयर करने वाली हूँ। और ये ज़्यादा करके प्रोडक्ट मैंने अमेजॉन से मंगाया। अमेजॉन पे क्योंकि बहुत ही अमेजिंग डील्स एंड डिस्काउंट देखने मिल जाता है। अमेजॉन पे लगा है Mega fashion day sale, तो आप उस पर आप आराम से परचेज कर सकते हो। तो फ्रेंड्स सबसे पहला अगर बेस की बात करूँ तो मैं मॉइस्चराइजर मॉइस्चराइजर से स्टार्ट करती हूँ। तो हमारे फेस को मॉइस्चराइज करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी रहता है। इसके लिए मैं यूज़ करती हूँ सिंपल का मॉइस्चराइज़र। वैसे तो सिंपल का मैंने इससे पहले भी रिच वाला मॉइस्चराइज़र भी ट्राई किया है, इसका Light Moisturiser भी ट्राई किया है। ये थर्ड वेरिएंट है जो है हाइड्रेटिंग Light Moisturiser, मतलब लाइट में भी और एक वेरिएंट है जो होता है हाइड्रेटिंग Light Moisturiser. तो ये काफ़ी अच्छा है, काफ़ी लाइट वेट है, स्पेशली समर सीजन के लिए तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और जिनकी Oily Skin है, जिन्हें ऑयल का प्रॉब्लम है, ज़्यादा ऑयल आता है, तो ये वाला प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हो, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया रहेगा। इवन आप ड्राई स्किन वाले भी लगा सकते हो क्योंकि ये ऑल स्किन टाइप के लिए, ऐसा कुछ नहीं पर्टिकुलर, मतलब आप सिर्फ ऑयली है तो लगा सकते हो, सारे स्किन को ये सूटेबल है। और सबसे अच्छी बात है इसका जो ये नॉन कॉमेडोजेनिक प्रोडक्ट है तो आपकी स्किन पे कोई हानि नहीं पहुंचाता है, काफ़ी अच्छा है और क्रुएल्टी फ्री प्रोडक्ट है। और दूसरी अच्छी बात बोलूँ तो ये थोड़ा मतलब प्राइस पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा लगेगा, मतलब इसकी एक्चुअल प्राइस फोर सिक्सटी फाइव है, पर आप अमेजॉन से परचेज करोगे तो आप ज़रूर से ज़रूर इसको डिस्काउंट में पाओगे, तो इसमें कुछ ना कुछ डिस्काउंट आपको ज़रूर देखने मिल जाएगा। तो सबसे पहला बेस जो प्रोडक्ट मैं लगाती हूँ ये मॉइस्चराइज़र। उसके बाद बात आती है हमारे सनस्क्रीन की। तो सनस्क्रीन के लिए मैं अभी फ़िलहाल यूज़ कर रही हूँ the Dermaco का पोर मिनिमाइजिंग प्राइमिंग सनस्क्रीन। ये वाला प्रोडक्ट भी काफ़ी अच्छा है, इसमें एस पी एफ फिफ्टी देखने मिल जाता है, जो हमारे स्किन को सन से काफ़ी प्रोटेक्ट करता है। तो ये स्पेशली समर सीजन के लिए तो काफ़ी अच्छा है, तो आप इसे भी ट्राई कर सकते हो। और ये भी काफ़ी लाइट वेट है, ऐसा नहीं लगेगा ज़्यादा हैवी आपने कुछ अप्लाई कर दिया है। तो अगर आपको बढ़िया सा एस पी एफ वाला सनस्क्रीन चाहिए तो आप ये वाला प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हो। सनस्क्रीन के बाद मैं यूज़ करती हूँ प्राइमर। प्राइमर भी लगाना बहुत ज़रूरी है, स्पेशली आप अगर फाउंडेशन लगाते हो तो एक अच्छा बेस क्रिएट होना चाहिए, तो उसके लिए होता है प्राइमर। तो लैक्मे का एब्सोल्यूट प्राइमर बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, ये भी सब स्किन टाइप के लिए है और काफ़ी ये लाइट वेट है, मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। मैं काफ़ी टाइम से इसे यूज़ करते आ रही हूँ। ये I think मेरा फिफ्थ या सिक्स परचेज है, क्योंकि ये मेरे स्किन को कोई हानि नहीं पहुंचाता, इसीलिए मैं इसे वापस से मतलब रीपर्चेज कर लेती हूँ। तो ये हमेशा मेरे एड टू कार्ट में रहता ही है। अगेन इस पर भी आपको काफ़ी अच्छा डिस्काउंट देखने मिल जाता है, ये भी आपको अराउंड फाइव हंड्रेड के आसपास ये देखने मिल जाएगा अमेजोन पे, फाइव हंड्रेड से नीचे भी देखने मिल जाता है। इस पर आपको एक छोटी ट्यूब भी आती है, अगर आप पहले ट्राई करना चाहते हो आप छोटी ट्यूब भी ट्राई कर सकते हो, उसके बाद अगर प्रोडक्ट अच्छा लगा तो आप बड़ी वाली ये वाली ट्राई कर सकते हो। फिर प्राइमर के बाद मैं यूज़ करती हूँ ये है फाउंडेशन। फाउंडेशन मेरे पास तीन टाइप के फाउंडेशन है, मतलब तीन टाइप मतलब तीन ब्रांड से फाउंडेशन है।
ये है सुपर स्टे का 24 फोर आवर्स फाउंडेशन। अगर आपको चाहिए आपका मेकअप लॉन्ग लास्टिंग रहे तो आप ये वाला फाउंडेशन यूज़ कर सकते हो। और ये काफ़ी बजट फ्रेंडली भी है, ये 750 के अराउंड आपको देखने मिल जाता है। 750 एक्चुअल प्राइस है, अगर आप अमेजोन से परचेज करोगे और भी आपको इस पर डिस्काउंट देखने मिल जाएगा। काफ़ी हाई कवरेज फाउंडेशन है ये, पर ड्राई स्किन के लिए कभी कभी प्रॉब्लम होती है इस, तो ड्राई स्किन वाले इसे पहले बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप ये वाला प्रोडक्ट ट्राई कर सकते हो। तो इसका जो शेड मैं ट्राई कर रही हूँ थ्री टेन सन बेस ट्राई कर रही हूँ। और दूसरा जो प्रोडक्ट है वो है मिलानी का कंसील एंड परफेक्ट। ये भी काफ़ी अच्छा फाउंडेशन है। ये भी अगर आप फंक्शन ओकेजन के लिए जाते हो, अगर आपको हाई कवरेज चाहिए तो ये वाला फाउंडेशन आप यूज़ कर सकते हो। इसका जो शेड है वो है जीरो सिक्स सैंड बेज, तो आप ये वाला भी यूज़ कर सकते हो अगर आप मेरे स्किन शेड के हो तो। दूसरा है, ये काफ़ी बजट फ्रेंडली है, वेट एंड वाइल्ड का फोटो फोकस फाउंडेशन। ये वाला डेजर्ट बेस शेड में है और ये काफ़ी बजट में आता है। ये 500 के नीचे आपको आराम से देखने मिल जाएगा। और इसका जो मीडियम टू मतलब मीडियम कवरेज है, एकदम हाई कवरेज नहीं बोल सकती हूँ इसका जो फाउंडेशन का कवरेज रहेगा। तो अगर आपको डे टू डे लाइफ में अगर आप ऑफिस वगैरह जाते हो या तो रोज़ के काम पे जाना है बाहर, तो आप ये वाला ट्राई कर सकते हो। तो ये मेरे फाउंडेशन है जो अभी फ़िलहाल मैं यूज़ करती हूँ और ये सारे प्रोडक्ट मैंने अमेजोन से ही परचेज़ किए है क्योंकि अमेजोन पे मुझे मिलती है हमेशा बहुत अच्छी डील्स। अभी फाउंडेशन के बाद मेकअप को सेट करना भी काफ़ी ज़रूरी होता है, तो मेरे पास दो ऑप्शन है। यहाँ पे ये है Fit Me का कॉम्पैक्ट जो मैं काफ़ी टाइम से यूज़ करते आ रही हूँ और इसे मैं हमेशा रीपर्चेस करते रहती हूँ क्योंकि ये मैट फिनिशिंग है, आ, तो बहुत ही अच्छा है, समर्स के लिए भी अच्छा है, Oily Skin नहीं होती है तो ये काफ़ी प्रोटेक्ट करता है हमारे मेकअप को, तो ये वाला मैं यूज़ करती हूँ। उसके अलावा अगर आपको लूज़ पाउडर आप आ, मतलब चाहते हो यूज़ करना, बहुत जनों को ऐसा रहता है कि लूज़ पाउडर यूज़ करते हैं, तो आप Fit Me का लूज़ पाउडर भी आता है, आप Fit Me का लूज़ पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। प्राइस पॉइंट ऑफ व्यू की बात करूँ तो ये आपको थोड़ा इससे सस्ता मिल जाता है, पर क्वांटिटी इसमें काफ़ी ज़्यादा रहती है अगर देखोगे तो, तो आपका ये काफ़ी लॉन्ग मतलब पीरियड ऑफ टाइम चलता रहेगा। तो आप दोनों में से अगर आपका जो भी चॉइस हो, अगर आपको कॉम्पैक्ट यूज़ करना है या लूज़ पाउडर यूज़ करना है, आप अपने अकॉर्डिंगली परचेस कर सकते हो। इसके शेड्स भी बता दूँ, लूज़ पाउडर का मीडियम है और जो इसका है Fit Me का two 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 true beige है, तो ये मेरा शेड है। अभी बात आती है आईज़ की। आईज़ के लिए मैं क्या यूज़ करती हूँ, मैं आईलाइनर यूज़ करती हूँ। अभी तो फ़िलहाल जो मेरा फेवरेट है वो है मेबलिन का कलोसल बोल्ड आईलाइनर। ये काफ़ी अच्छा है, काफ़ी मतलब इजी टू अप्लाई है, काफ़ी छोटी बॉटल रहती है और इसका जो हैंडलिंग करने का जो आ, ये है वो मुझे काफ़ी इजी पड़ता है आईलाइनर ट्राई। तो अगर मैं बहुत घाई गड़बड़ी में भी हूँ तो मैं इसे इजीली अप्लाई कर सकती हूँ। तो ये वाला मेरा फेवरेट है फ़िलहाल और बहुत ही अच्छा लुक भी देता है। आप इसे ईजिली अपना जो भी क्रिएट करना है अपना I look आप क्रिएट कर सकते हो और काफ़ी बजट फ्रेंडली है ये। अराउंड आपको थ्री हंड्रेड रुपीज़ का देखने मिल जाएगा, बहुत ही बजट में है ये। इसके बाद अगर आईलाइनर के बाद बात करूँ, मैं काजल नहीं लगाती हूँ क्योंकि मुझे आंखों में पानी आता है तो मैं काजल लगाना छोड़ दी हूँ।
उसके बाद मस्कारा है, आप मस्कारा भी यूज़ कर सकते हो। मस्कारा में मेरे पास टू ऑप्शंस है। पहला तो है मेबलिन का हाइपर कर्ल वाटरप्रूफ मस्कारा, ये काफ़ी अच्छा है, बजट फ्रेंडली है और इसका जो वॉल्यूम आता है लगाने के बाद बहुत खूबसूरत दिखता है, अपनी आंखें काफ़ी अच्छी ड्रामेटिक दिखती है। उसके बाद है स्काई हाई का Maybelline New York lash sensational mascara, ये भी मैंने अभी रिसेंटली परचेज़ किया है। आ, तो ये मस्कारा वही लोग ट्राई कर सकते हैं जिनके पास सही में बहुत अच्छा एफर्ट लगाना है, क्योंकि ये वाटरप्रूफ है। तो इसका जो फॉर्मूला है आपका, जब आप घर पे आते हो और जब रिमूव करना रहता है बहुत मुश्किल पड़ता है ये, तो काफ़ी एफर्ट डालने पड़ते हैं ये मस्कारा निकालने के लिए। तो अगर आपके पास बहुत अच्छा रिमूवर है तो आप ज़रूर ये वाला ट्राई कर सकते हो। तो ये भी आ, सही है, इसका वॉल्यूम भी अच्छा आता है। थोड़ा प्राइस पॉइंट यूज़ से थोड़ा हाई है इसकी रेंज, अगर रेंज की बात करूँ तो ये सिक्स सेवन हंड्रेड रुपीज़ का है, तो आप ज़रूर चेक करिएगा, मुझे एग्जैक्ट प्राइस याद नहीं है। तो मास्कारा के बाद लिपस्टिक की ओर बढ़ते हैं। लिपस्टिक में मेरे पास काफ़ी ऑप्शन है, स्पेशली इसकी बहुत सारे शेड है, पर अभी मुझे सबसे अच्छा लग रहा है वही मैं आपको बता रही हूँ। सुपर स्टे का मेबलिन न्यूयॉर्क का मैट इंक है, ये आपको पता होगा काफ़ी फेमस है। इसके इतने सारे शेड्स है कि मतलब बोल ही नहीं सकती, पर अभी ये वाला मेरा फेवरेट है। वन वन फाइव फाउंडर, मतलब स्पेशली ओकेजन वगैरह पे आपको जाना है, शादी में जाना है, कुछ ब्राइडल लुक क्रिएट करना है तो ये काफ़ी अच्छा है। और इसका भी कुछ आपको ये सिक्स हंड्रेड के आसपास देखने मिल जाती है ये, मतलब उससे कमी में, क्योंकि जैसे मैंने बताया डिस्काउंट पे आपको देखने मिल जाता है। तो अगर नेक्स्ट जो प्रोडक्ट है वो मैं यूज़ करती हूँ वो है ब्लश। ब्लश के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ अभी फ़िलहाल मेबलिन न्यूयॉर्क का ये ब्लश। इसमें आपको ब्लश और हाइलाइटर दोनों मिल जाता है, तो मैं इसी में से हाइलाइटर भी यूज़ करती हूँ और ब्लश भी यूज़ करती हूँ। स्पेशली ये दो जो शेड है यहाँ के, ये जो डार्क शेड है वो ज़्यादा करके मैं यूज़ करती हूँ। और ये वाला जो शेड है यहाँ पे ये मैं यूज़ करती हूँ एज अ हाईलाइटर। ये 890 की प्राइस है, पर आपको ये 100% है अमेज़न पे आपको ज़रूर से ज़रूर बहुत ही अच्छे डिस्काउंट पे मिलेगा। तो ये वाला भी ट्राई कर सकते हो। ब्लश और आपको हाईलाइटर का दोनों कॉम्बिनेशन चाहिए तो ये बेस्ट पैलेट है, बहुत अच्छा है। उसके बाद बात आती है, जैसे मैंने बताया हाईलाइटर, तो मेरे पास और एक हाईलाइटर है जो मैं यूज़ करती हूँ स्पेशली। इसका भी अगर आप देखोगे इसके रिव्यूज़ काफ़ी अच्छा है। अगर आपको गोल्ड लुक चाहिए हाईलाइटर में, आप गोल्ड पसंद करते हो हाईलाइटर, तो ये काफ़ी बढ़िया है। Specially medium to dark shade के लिए भी ये काफ़ी अच्छा दिखता है। तो ये वाला शेड मैं ज़रूर रिकमेंड करूँगी। और प्राइस पॉइंट की व्यू की बात करूँ तो ये प्राइस अभी मुझे इस पर लिखा है फाइव फिफ्टी का, पर ज़रूर आपको अमेज़न पे बहुत अच्छा मिल जाता है। ये सब करने के बाद ना मेकअप को सेट करना भी ज़्यादा ज़रूरी होता है ताकि हमारा मेकअप लॉन्ग लास्टिंग रहे। तो मेकअप लॉन्ग लास्टिंग रखने के लिए मैं यहाँ पे यूज़ करती हूँ मेबलिन Fit Me का Matte plus poreless setting spray काफ़ी अच्छा है। इसका एक्चुअल प्राइस 700 है। अमेज़न पे आपको ये भी अच्छे डिस्काउंट पे देखने मिल जाएगा। काफ़ी अच्छा है, मैट फिनिशिंग देता है और जल्दी ड्राई और ऑब्जर्व भी हो जाता है स्किन पे, तो ये भी काफ़ी बढ़िया प्रोडक्ट है। ये सब करने के बाद हमें जब आ, हमारा मेकअप का सब ये हो जाता है, फिर हमें मेकअप निकालना भी रहता है जब आते आ, घर आ जाते हैं तब। तो यहाँ पे मेरे पास रिमूवर के लिए दो ऑप्शन है। एक है Maybelline New York का eye plus lip makeup remover. ये क्या है एक्चुअली, ये आई प्लस लिप क्यों लिखा है पता है? क्योंकि अगर आप कोई स्ट्रॉन्ग मेकअप करते हो, जैसे मतलब वाटर प्रूफ कोई आईलाइनर हो गया जो निकलता नहीं है, काफ़ी एफर्ट लगते हैं, तो ये वाला बॉटल काफ़ी अच्छा है और काफ़ी मतलब ट्रैवल फ्रेंडली है। इसे आप अपने बैग पे आराम से कैरी भी कर सकते हो, कहाँ पे घूमने वगैरह पे जाते हो, तो ये बहुत काफ़ी बढ़िया है। और अगर आपको ये वाला ट्राई करना है जो आपकी सेंसिटिव स्किन है, आपको ज़्यादा मतलब केमिकल फ्री चाहिए, तो ये वाला है सिंपल का माइसेलर क्लेंजिंग वाटर, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। काफ़ी नामचीन है ये वाला ब्रांड। अगर आप इसके प्रोडक्ट ट्राई करोगे आप ज़रूर बोलोगे कि बहुत ही अच्छा है। ये यूके का नंबर वन ब्रांड है। तो ये सिंपल का आप ये वाला ट्राई कर सकते हो और ये काफ़ी बजट फ्रेंडली भी है। इवन ये इतनी बड़ी बॉटल आप देख सकते हो थ्री सेवेंटी फाइव रुपीज़ की देखने मिल जाती है। तो ये सारे प्रोडक्ट्स मैं अभी फ़िलहाल मेकअप के लिए यूज़ कर रही हूँ। मतलब मेरा जो भी डे टू डे मैं शूट पे जाती हूँ तो ये फ़िलहाल सारे प्रोडक्ट हैं। कॉन्टोर तो मैं करती नहीं हूँ क्योंकि कॉन्टोर का बिल्कुल टाइम नहीं रहता है। तो कॉन्टोर के भी प्रोडक्ट है पर मैं इसमें ऐड नहीं कर रही हूँ, मैं जो भी है सच बता रही हूँ क्योंकि फ़िलहाल ये वाले यूज़ कर रही हूँ। तो ये सारे प्रोडक्ट के लिंक आपको सारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है ना तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप चाहते हो इस पर कोई और भी वीडियो बनाए या तो आपके कुछ भी सजेशन रहेगा हमें कमेंट बॉक्स पे ज़रूर मिल बताइएगा। तो I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपके जो भी कमेंट और सजेशन रहेगा हमें कमेंट बॉक्स पे ज़रूर भेजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.